तो आज हमारे सफर की शुरुवात होती है सेरसा सूरी के उस सिपह सालार से जिसका मगबरा हिमायू की मगबरे के बनने से पहले बना हुआ है वैसे तो हमने अपने सफर की शुरुवात हिमायू की मगबरे को देखने के लिए की थी लेकिन वहां पहुशने से पहले हमारा सामना ईसाखा के मगबरेश होता है अब बार-बार मन में यह सवाल आ रहा था कि आखिर सेर्शासूरी के किसी सिपह सालार या राज़दरबारी का कोई मगबरा कैसे हो सकता है लेकिन हम जिस सक्सियत के बारे में यहां पढ़ने वाले थे वो कोई आम सक्सियत नहीं थी ना वो सेरसासूरी का कोई आम राश्दरबारी था इसा खानियाजी सेरसाथूरी का वो राष्टर बारी या सिपेसालार था जिस पे चड़कर सेरसाथूरी ने मुगल सक्सियत के तरफ देखने की हिमाकत के थी। इनके मक्बरे को देखने से तो ये पता चल गया कि ये सूर्वन्ज का कोई मामुली सक्सियत नहीं था। नहीं तो इसके लिए इतना बड़ा भव्य मकबरा कभी नहीं बनाये जाता। वैसे तो ईसा खान नियाजी का जण्म सन 1453 में है था। लेकिन उनकी मृत्यू 1548 में 95 वर्ष की आयू में दिल्ली में होई थी। इसा खान का मकबरा दिल्ली में दूसरे मुगल समराट हिमायू के मकबरे के बनने से करीब 20 साल पहले बना हुआ है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इनके मकबरे को बनवाया कौन था। तो यहां हमें एक हैरत कर देने वाली बात जानने को ये मिली कि इस मकबरे को ईसा खान याजी ने खुद अपने जीवन काल में ही बनवाया था। इस मकबरे के दिवालों के जरजर आते हुए पत्थर कहीं न कहीं इस इतिहास की गवाही देते हैं कि इसको इंडो इस्लामिक पैटर्न पर ही बनाया गया था। यहां की कैनोपी, चमचम आते हुए टायल्स और ये जालीदार खिड़कियां इस मकबरे के भव्यता को और जादे निखार दे रही थी। यह एक ओक्टागोनल स्ट्रक्चर का मकबरा था जिसे अस्ट कोड मकबरा भी कहते हैं, यानि इसकी आठ दिशाय थी और हर दिशा से ये मकबरा उतना ही खुबसूरत नजरा रहा था। अब वक्त आ चुका था कि हम इस इमारत के अंदर जाके देखें कि आखिर इस इमारत के अंदर ऐसी कौन-कौन सी चीजें हैं जिसको देखने के लिए लोग बड़ी बेकरा थे। तो जैसे ही हम इस मकबरे के अंदर अपना कदम रखते हैं वैसे ही हमारा इस्तकबाल ये लोगे की जंजीरे करती हैं जो यहां के दरवाजे पर लोगों का इंतजार कर रही थी। जैसे ही हमने इस मकबरे के अंदर जाखा तो हमने पाया कि यहां कबर बने हुई थी। पता चला कि यह बीज वाला कबर खुद नियाज इसाखान का था और इसके अगल बगल वाली कबर इनके खानदान के लोगों की थी। इस कबर में थोड़ा अंधेरा था और जरोखे से धीमी-धीमी रोशनी इन कबरों पर पड़ रही थी। इसी मकबरे के सामने एक यहां पे छोटा सा मस्जिद भी बनाया गया था। यह मस्जिद इसाखान नियाजी ने खुद अपने लिए बनवाया था। वो यहां सुब आपको इस मस्जिद के हर एक हिससे में दिख जाएंगे। इस मस्जिद की सबसे बहतरी नग्काशी इसकी गुंबत पर थी जो यहां कुछ तोगिश इंदो-असलामिक पैटन पर बनाया गया था। हमें यहां एक छोटा सा कुवा भी दिखाई दिया जिसके अंदर मानो प्रजाती ने कई सारी गंदगियों का धेर लगा रखा था तो ये रहा इस इसाखां की मस्जित की नकासियों का जायजा अब हम मिलेंगे अपने नेक्स वीडियो में एक नए एपिसोड और एक नए कहा जानी के साथ जहां हम जिक्र करेंगे हिमायू के मगबरे का तो अभी सफर खतम नहीं हुआ है दोस्तों सफर अभी बाकी है मिलेंगे अपने नेक्स वीडियो में बस तब तक के लिए पाइंटी सो माच